नमस्कार दोस्तो मैं डॉक्टर स्वपनेल शागर जैन निरामय होमियोपैथी के अपने इस यूट्यूग चैनल पर आप सभी का बहुत-बहुत स्वागत करता हूँ दोस्तो आज के जमाने में कब्ज की जो समस्या है यानि की पेट एक बार में ठीक से साफ ना हो पाने की जो समस्या है वो लोगों में बहुत जादा बढ़ती चली जा रही है। और इसका सबसे प्रमुक कारण ये है कि वो जो लोग है या तो उनके खाने पीने की आदत है सही नहीं है वो जो खापी रहे हैं वो चीजें सही नहीं है और या फिर उनके खाने पीने की टाइमिंग सही नहीं है अब इसके कारण जब उनकी आतों में सही गती नहीं होती है त तब उस condition में वो अलग-अलग पैथी में जाते हैं, कभी Ayurvedic कोई दवाई खाली, कोई नुस्खा खाली है, कभी Homeopathy की खाली, कभी Allopathy की खाली, बहुत सारे तरह-तरह के नुस्खे वो लोग अपनाते रहते हैं। यदि हम Allopathy की दवाईयों की बात करें, तो एलोपैथी के जो lexatives होते हैं उनके बहुत ज़्यादा side effect होते हैं तो आज इस वीडियो में मैं आपको बताऊँगा कि यदि कभी आपके साथ कोई ऐसी emergency हो जाए कि आपको अचानक कहीं जाना है और आपका पेट बिलकुल साफ नहीं रहता है और आपको पेट साफ करने की बहुत ज़्यादा जरूरत है तो हुम्योपैथी में एक बहुत अच्छा lexative आता है जो की ना केवल आपके पेट को पूरी तरह से साफ भी कर देगा बलकि इसका यदि आप कुछ दिन continue भी यूज़ कर लेते हैं भी इसका कोई side effect आपकी body पे देखने में नहीं मिलेगा इसमेडिसिन का जो नाम है दोस्तों वो है lex yellow tablet आप देख सकते हैं ये मेरे पास lex yellow tablet रखी हुई है और मैं इसकी केवल तीनी tablet आपको दिखा रहा हूँ क्यों कि इससे जदा कि आपको जरूरत भी नहीं पड़ेगी आता है इसका पूरा पत्ता है एक पूरा पत्ता एलोपैथी की दवाई जैसा पत्ता आता है दस गोली का पत्ता आता है और केवल 35 रुपे का ये पत्ता आता है तो ये आपको किसी भी होमियोपैथिक मेडिकल स्टोर पे मिल जाएगी अब यदि हम इसके composition की बात करते हैं तो इसमें जो दवाई मिली हुई है वो तीनों ही होमियोपैथिक दवाई है और बढ़ी safe medicine है पहली है सैना होमियोपैथी में सैना का उपयोग बहुत ज़्यादा किया जाता है बहुत ही अच्छा एक laxative है दूसरी है sulfur sulfur भी होमियोपैथी का बहुत ही अच्छा एक antisoric polycrest medicine है जो की बहुत सारी बीमारियों में बहुत अच्छा काम करता है और तीसरा है phenophthalene इसको भी 1x potency में homeopathic medicine बना के इसका उपयोग किया गया है तो सैना भी 1x में है sulfur भी 1x में है और phenophthalene भी 1x potency में इसमें मिली हुई है अब 1x potency में मिलाने से इसकी खासियत ही हो जाती है कि जो भी chemical के जो side effect होते हैं सामाने तोर पे लेने पे homeopathic में 1x potency के फिर कोई side effect नहीं होते हैं तो जिन लोगों को lexative लेने के कारण कभी-कभी बहुत ज़्यादा परेशानिया होने लगती हैं इस tablet के कारण उनको किसी भी तरह की कोई परेशानी नहीं होगी अब ये जो tablet है ये किस तरह से काम करती है तो ये आपकी आउतों की गती को बढ़ा देती है जिसके कारण जो कि कभज के पीडित जो लोग होते हैं उन लोगों की आउतों का जो movement होता है आउतों की जो गती होती है वो सही नहीं होती है जिसके कारण उनको कभज की समस्या हो जाती है तो सेना, सल्फर और फेनाप्तेलिन ये तीनों ही दवाएं आपकी आतों की गती को regulate करती है नियंतरित करती है और उसके कारण आपका जो पेट है वो एक बार में बड़े अच्छे से साफ हो जाता है यदि हम इस मैडिसन के डोज की बात करते हैं कि आपको इसे खाना किस तरह से है तो आप इसकी दो गोली ले आईए रात में गुनगुने पानी से आप ये दो गोलीयां खा लीजिए जिनको बहुत ही ज़्यादा कब्ज की शिकायदी यानि कि जो लोग तीन चार दिन पांच दिन तक फ्रेश होने नहीं जा पाए हैं उन लोगों के लिए दो गोली खाना है और जिन लोगों को सिंपल सी कब्ज हो गई है और ऐसा उनको लग रहा है कि पेट एक बार में अच्छे से साफ नहीं हो पाया है तो फिर वो लोग केवल एक गोली खाए और एक गोली भी खा आपको खाना है अब कई लोगों को जैसे ही ये आतों पे गती करेगी तो पेट में थोड़ी सी मरोड टाइप की महसूस होगी ये मैं आपको पहले ही यहां पे बता देना चाहता हूँ तो ये इसका कोई साइड एफेक्ट नहीं है ये एक केवल एफेक्ट है जो कि आपकी चुकि आतों की गती अभी तक सही नहीं थी इसलिए वो जो मूवमेंट था उसके कारण आपको अब चुकि वो होना शुरू हुआ है तो थोड़ा सा आपको पेट में मरोड जैसा एहसास होगा बहुत जादा नहीं होगा हलका थोड़ा बहुत होगा थोड़ी सी देर के लि दवाओं को दिन में किवल एक बार खाना है उन्हें सुभे खाली पेट खा लेना चाहिए मूह में अच्छे से कुला करके गारगल्स करके मूह को साफ कर लेना चाहिए और उसके बाद हमें होमियोपैथिक दवाई खा लेना चाहिए जिन दवाओं को दिन में दो बार या तीन बार या चार बार खाना होता है उन दवाओं को खाली पेट खाने का मतलब होता है कि हम उन दवाओं को खाने के लगभग आधे घंटे पहले या फिर दो से धाई घंटे बाद ही खाएं और उस इस्थिती में भी हमारे मुह में किसी भी वस्तू का किसी भी चीज का स्वा पारीके से काम कर सकती हैं तो हमें हमेशा ये धियान रखना है कि जब भी हम होम्योपेथिक दवा खाएं हमेशा खाली पेट खाएं और हमारे मूह में किसी भी चीज़ का स्वाद या किसी भी चीज़ की स्मेल ना हो अब बहुत सारे लोग ये सोचते हैं कि हम कच्चा प्याज खा सकते हैं या अदरक खा सकते हैं या हींग खा सकते हैं या इलाइची खा सकते हैं या नहीं बिल्कुल आप इन चीजों का इस्तेमाल कर सकते हैं होमियोपैथिक दवाओं को खाते समय आप इन सभी चीज़ों को बड़ी आसानी से खा सकते हैं बस याद ये रखना है कि जब भी आप होमियोपेथिक दवा खाएं इन में से किसी भी वस्तू का किसी भी चीज़ का स्वाद आपके मुह में ना हो यानि कि जब भी आप इने खाएं तो इनके खाने से या तो आदे गंटे पहले होमियोपेथिक दवा खा लें या फिर इने खाने के दो ढ़ाई गंटे बाद जब कि आपने मुह में अच्छे से कुला कर लिया हो अच्छे से गारगल्स कर लिये हो तब इन होमियोपेथिक दवाओं को खाएं तो आपको हमेशा होमियोपैथी के सबसे अच्छे रिजल्ट देखने को मिलेंगे लोग गलती यही कर देते हैं कि वो प्याज खाना छोड़ देते हैं कच्चा प्याज, लहसों, अद्रा, खींग सब खाना छोड़ देते हैं लेकिन फिर भी उनको मुह में सफाई ना होने के कारण हमियोपैथिक दवाओं का अच्छा रिजल्ट देखने को नहीं मिलता है यह हमियोपैथिक दवाएं आपको किसी भी ऑनलाइन फार्मेसी पर या आपके घर के नजदी किसी भी हमियोपैथिक मेडिकल स्टोर पर बड़ी ही आसानी से उपलब्ध हो जाएंगी यह दवाएं हर हमियोपैथिक फार्मेसी पर उपलब्ध होती है हर ओनलाइन फार्मेसी पर उपलब्ध होती है इसलिए आप वहाँ से इन दवाओं को प्राप्त कर सकते हैं निरामय होमियोपैथी क्लीनिक से ना ही किसी मरीज को कोई दवा बेची जाती है और ना ही कोई दवा भेजी जाती है इसलिए अपने नजदी की homeopathic medical store या online pharmacy से ही इन दवाओं को प्राप्त करें तो ये जो medicine है दोस्तों किसी भी homeopathic medical store पे आपको मिल जाएगी 10 गोली का इसका पत्ता आता है पूरा और आपको ये 35-40 रुपे के आसपास की पड़ेगी बड़ी अच्छी medicine है बिना किसी side effect की medicine है तो जो महंगे महंगे lexatives आप लोग बाजार से लेके आते हैं उनका use ना करें इस medicine का use कर सकते हैं बच्चों को इसका dose नहीं देना है ये ध्यान रखना है गर्बबती महिलाओं को ये दिया जा सकता है बलकि जादा तर जो आजकल ऐलोपैथी के doctors भी हैं चुकि वो भी देखते हैं कि ऐलोपैथी के जो lexatives होते हैं उनके काई सारे side effect होते हैं pregnant woman पे गर्बबती महिलाओं पे तो फिर उससे बचने के लिए वो लोग भी यही होमियोपैथी tablet यूज़ करने लगे हैं तो आप भी इस दवा का यूज़ कर सकते हैं आज के लिए फिलाल इतना ही दोस्तों आगे के वीडियोज में मैं आपसे बात करूँगा कुछ नई बीमारियों के बारे में और उनकी होमियोपैथिक दवाओं के बारे में तब तक के लिए जय हिंद जय भारत